नेक्स्ट आता है अपना टेट्रासाइक्लिन। टेट्रासाइक्लिन में फोर रिंग्स होती हैं, है ना, उसके स्ट्रक्चर में, इसलिए उसका नाम है टेट्रासाइक्लिन, ठीक है। टेट्रासाइक्लिन कैसे इनहिबिट करता है, प्रोटीन सिंथेसिस इनहिबिटर है ये भी, है ना। तो अपन ने याद किया था ए और टी जो है वो थर्टी एस से जुड़ के करते थे, तो ए अमाइनोग्लाइकोसाइड हो गया, थर्टी एस में अपना भी ये भी है जो टेट्रासाइक्लिन थर्टी एस पे बाइंड करके इनहिबिट करता है। तो टेट्रासाइक्लिन जो है वो जो ससेप्टेबल बैक्टीरिया है उसके अंदर चला जाएगा, थर्टी एस से बाइंड होगा और क्या करता है, prevent binding of amino acyl T R N A to M R N A ribosome complex. तो ये बाइंडिंग रोकता है टी आर एन ए और एम आर एन ए के बीच में, ठीक है, जिससे कि बाइंडिंग नहीं होगा, टी आर एन ए जुड़ ही नहीं पाएगा एम आर एन ए से, और जो T R N A amino acid लेके आ रहा था वो लग ही नहीं पाएगा, जिससे कि पेप्टाइड चेन जो है प्रोटीन सिंथेसिस हो रही थी वो इनहिबिट हो जाएगी, मतलब प्रोटीन बन ही नहीं पा रहा, अमाइनो एसिड जुड़ नहीं पा रहा, तो prevent the addition of amino acid to the growing peptide chain, ठीक है, इसलिए वो जो बैक्टीरिया है उसकी ग्रोथ रोक देगा, तो बैक्टीरियोस्टैटिक हो गया, ठीक है। मैक्रोलाइड्स भी अपना बैक्टीरियोस्टैटिक था और हाई कंसंट्रेशन में बैक्टीरियोसिडल था, ये भी बैक्टीरियोस्टैटिक है टेट्रासाइक्लिन, ठीक है। अब रेजिस्टेंस कैसे डेवलप हो सकता है, एक तो इन्फ्लक्स कम करके, ठीक है, इन्फ्लक्स कम कर देगा, आने नहीं देगा ड्रग को ज़्यादा, या फिर इफ्लक्स बढ़ा देगा, इफ्लक्स मतलब बाहर भेजेगा ज़्यादा ड्रग को, और inactivation by the inactivation of the drug by enzyme, जैसे बीटा लैक्टामेज में इनहिबिट किया था ना, वैसे ही इसमें भी कुछ एंजाइम होगा जो कि ड्रग को तोड़ रहा होगा। फिर ऐसी फार्माकोलॉजिकल एक्शन में, फार्माकोकाइनेटिक्स में है, इनकम्प्लीटली एब्जॉर्ब होता है, ठीक है, फूड इसके एब्जॉर्प्शन से इंटरफेयर कर सकता है। फिर टेट्रासाइक्लिन में चिलेटिंग प्रॉपर्टी होती है, जिस वजह से ये फूड के साथ अगर देंगे तो उसमें कुछ आयंस वगैरह प्रेजेंट अपन विटामिन लिए और उसमें मिनरल्स होते हैं ना, तो वो स्टेबल इंसॉल्युबल कॉम्प्लेक्स बना सकता है विद मेटल आयंस, ठीक है। Widely distributed concentrated in liver, जिससे कि स्प्लीन, बोन और डेंटाइन एनिमल इन सब में ये कंसनट्रेट हो जाता है, ठीक है। अभी साइड इफेक्ट में आएगा कि स्प्लीन, बोन, डेंटाइन, एनिमल में ये एक्यूमुलेट होकर क्या करता है। डॉक्सीसाइक्लिन एक्सक्रीटेड बाय बाइल, ये डॉक्सीसाइक्लिन जो है बाइल से एक्सक्रीट होता है, तो इसलिए रिलेटिवली सेफ होता है कि इसमें रीनल इंसफिशिएंसी या रीनल फेलियर में, तो बाइल से होता है एक्सक्रीट डॉक्सीसाइक्लिन, तो इसलिए अपन रीनल फेलियर के केस में दे सकते हैं। फिर नेक्स्ट आता है Adverse effect, ठीक है। Adverse effect में जीआई में क्या करता है, वही अपने GI irritation, vomiting, nausea, abdominal discomfort, diarrhoea, तो जीआई से रिलेटेड हो गया। फिर दूसरा करता है फोटो सेंसिटिविटी, फोटोटॉक्सिसिटी। फोटोटॉक्सिसिटी में क्या करता है, they may also produce sunburn like reaction in the skin on exposure of the sunlight. तो जब भी सन में जाएगा ये, सनलाइट से एक्सपोजर होगा इसका, तो सनबर्न लाइक रिएक्शन हो जाएगी, तो इसकी जो वो है स्किन है एकदम रेड रेड सी हो जाएगी। They may produce pigmentation of nail, nails में पिगमेंटेशन प्रोड्यूस कर सकता है, जीआई और फोटोटॉक्सिसिटी। अब नेक्स्ट आते हैं हेपेटोटॉक्सिसिटी। तो हेपेटोटॉक्सिसिटी उनमें मिलती है जो अब जिनमें अपन हाई डोज देंगे, है ना। Acute hepatic necrosis with fatty change is common in patient receiving high dose, जिनमें अपन हाई डोज देंगे उसमें हेपेटोटॉक्सिसिटी हो सकती है, इसलिए अपन प्रेग्नेंट वुमेन में होती है सबसे ज़्यादा, तो प्रेग्नेंट वुमेन से नहीं देते हैं, ठीक है। फिर प्रेग्नेंट वुमेन में कॉन्ट्राइंडिकेटेड होती होगी। फिर उसके बाद रीनल टॉक्सिसिटी, रीनल टॉक्सिसिटी में क्या है कि ये नेफ्रोजेनिक डायबिटीज़ इंसिपिडस कराएगा, ठीक है, और नेफ्रोटॉक्सिसिटी कराएगा, तो रीनल टॉक्सिसिटी करा रहा है, ठीक है। फिर सुपर इन्फेक्शन में क्या है कि ये जो नॉर्मल फ्लोरा है उसको किल कर देता है, जिस वजह से क्लोस्ट्रीडियम डिफिसिली या फिर स्यूडोमेम्ब्रेनस कोलाइटिस वगैरह हो जाता है, क्लोस्ट्रीडियम डिफिसिल वो सब हो सकता है, तो सुपर इन्फेक्शन हो सकता है, ठीक है। फिर उसके बाद आता है कि effect on bone and teeth.
फिर टेट्रासाइक्लिन जो होता है कैल्शियम चिलेटिंग प्रॉपर्टी इसमें होती है, ठीक है? तो कैल्शियम ऑर्थोफॉस्फेट कॉम्प्लेक्स बना लेगा अपनी बोन में और टीथ में, ठीक है? ग्रोइंग बोन एंड टीथ में। Use of tetracycline in children and during pregnancy can cause permanent brownish discoloration of deciduous teeth due to deposition of chelate in the teeth. तो ये किलेटिंग प्रॉपर्टी है तो ये कॉम्प्लेक्स बना लेता है कैल्शियम के साथ, है ना? तो इस वजह से क्या हो सकता है कि ब्राउनिश डिस्कलरेशन मिल सकता है अपन को चिल्ड्रन और प्रेगनेंसी में, क्योंकि ग्रोइंग बोन और टीथ में दिक्कत करा रहा है तो प्रेगनेंसी में और चिल्ड्रन में अपन को क्या ब्राउनिश डिस्कलरेशन मिल सकता है। जिस वजह से क्या हो सकता है कि जो टीथ में कैरीज वगैरह हैं, वो कीड़े वगैरह लग जाते हैं, उसके इंसिडेंस बढ़ जाते हैं, ठीक है। और क्या है tetracycline also affect the linear growth of the bone bone को भी ग्रोथ को इफेक्ट करेगा क्योंकि उसमें डिपोजिशन हो रहा है कॉम्प्लेक्स वगैरह बन रहे हैं। तो इसलिए टेट्रासाइक्लिन जो है वो कॉन्ट्राइंडिकेटेड होती है प्रेगनेंसी में। Interest of both fetus and mother क्योंकि वो दोनों में ही दिक्कत कर रहा है मदर में भी और फीटस में भी, ठीक है। इसलिए टेट्रासाइक्लिन कॉन्ट्राइंडिकेटेड है प्रेगनेंसी में। और ये छोटे बच्चों में भी complicated contraindicated childrens up to eight year of age तक अपन नहीं देते, आठ साल के छोटे बच्चों को नहीं देंगे, ठीक है। फिर they may cause increase intracranial pressure intracranial pressure भी ये बढ़ा देते हैं, ठीक है। तो इसलिए ये भी इसका साइड इफेक्ट हो गया। फिर हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन तो वही मिलती ही है skin rashes fever urticaria exfoliative dermatitis ये सब मिल जाएगा। तो इसको याद करने के लिए ट्रिक ये है G R H B P S T G R H B P S T G R H से जी आई अपने हो गया आर से रीनल टॉक्सिसिटी एस से हाइपर सेंसिटिविटी हेपेटोटॉक्सिसिटी बी से ब्रेन ब्रेन में इंट्राक्रेनियल प्रेशर बढ़ा रहा है पी से प्रेगनेंसी में कॉन्ट्राइंडिकेटेड है चिल्ड्रंस में कॉन्ट्राइंडिकेटेड है एस से सुपर इन्फेक्शन करा रहा है टी से टीथ याद कर लेना टीथ में ब्राउनिश ब्राउन डिस्कलरेशन करा रहा है, ठीक है टीथ और बोन में। तो ये G R H B P S T से याद कर सकते हैं इसके साइड इफेक्ट फिर अब आते हैं Therapeutic यूजेस Therapeutic यूजेस में एक तो रिकेट्सियल इन्फेक्शन में काम आता है chlamydial infection cholera brucellosis plague leprosy S I A D H में filariasis amoebiasis lymphogranuloma venereum malaria इन सब इतने सारे डिसीज़ में काम आता है। तो इनके बारे में थोड़ा थोड़ा लिख देना, जो जो पढ़ता हो उसके बारे में लिख देना, जैसे ड्रग ऑफ चॉइस होती है, इसमें देते हैं अपन, इसमें जो जो सिम्टम्स थोड़ा बहुत जो जो भी याद आ रहा हो इसके बारे में लिख देना, मैंने तो सिर्फ नाम लिखे। नाम याद करने के लिए R C B plays versus M I ये है इसकी ट्रिक। तो आर से अपना रिकेट्सिया हो जाएगा, सी से क्लेमाइडिया इन्फेक्शन कॉलरा हो जाएगा, बी से अपना ब्रूसेलोसिस, ठीक है, पी से प्लेग हो जाएगा, एल से लेप्रोसी और एल जी बी हो जाएगा, है ना, ए से अमीबियासिस कर लेना, और वाई बस से नहीं है इसमें, है ना, वाई से नहीं है। फिर एस से अपना हो जाएगा एस आई डी एच और वर्सेस मुंबई, मुंबई मतलब एम, ठीक है, एम से अपना मलेरिया हो जाएगा। तो ये थोड़ी ट्रिक बनाने की कोशिश करिए, हो जाए याद तो इससे याद कर लेना, ठीक है। तो ये था अपना टेट्रासाइक्लिन, हो सकता है इंपॉर्टेंट है तो इसके यूजेस और Adverse effect दोनों याद कर लेना, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मैकेनिज्म एक्शन तो पता ही है, तो ये कर लेना। Thank you.